yogi सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना UP Free Laptop Yojna 2021। जी हाँ, आज इसी के बारे में हम आपको डिटेल से बताने जा रहे हैं। एक करोड़ बच्चों को मिलेगा स्मार्टफोन या टैबलेट और खर्च होंगे इसमें कुल तीन हजार करोड़ रुपए। ठीक है, स्नातक, परास्नातक, बीटेक, डिप्लोमा, नर्स, बढ़ई, प्लम्बर और अन्य युवा वर्ग को जितने भी यहाँ पर हमने बताए, इन सबको मिलेगा टैबलेट, लैपटॉप या फिर स्मार्टफोन। तो आइए पूरी खबर को पढ़ते हैं विस्तार से। एक बात आप ध्यान दीजिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करें या ना करें, लेकिन शेयर इसलिए करिए क्योंकि यहाँ पर नर्स, बढ़ई, प्लम्बर इनको भी ये मिलेगा, इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो इनको भी पता चलेगा। जो पढ़ने लिखने वाले बच्चे होते हैं, जो स्नातक, परास्नातक, बीटेक वाले, इनको तो वैसे भी पता चल जाएगा, लेकिन नर्स, बढ़ई, प्लम्बर इनके लिए आपको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना होगा। चलिए अब यहाँ पर हम आपको पूरी बात विस्तार से समझाते हैं। तो देखिए, हिंदुस्तान पेपर की कटिंग में ये आपको यहाँ पर दिख रहा है, योगी सरकार फ्री में बांटेगी स्मार्टफोन और टैबलेट, जानिए कैसे होगा चयन, क्या है नियम और शर्तें। तो आइए पूरी बात यहाँ पर समझते हैं। यहाँ पर लिखा है, उत्तर प्रदेश सरकार राज्य के 60 लाख से लेकर 1 करोड़ तक युवाओं को स्मार्टफोन या टैबलेट देगी। युवाओं के तकनीकी सशक्तिकरण के लिए स्मार्टफोन या टैबलेट स्नातक, परास्नातक, बीटेक, पॉलिटेक्निक, चिकित्सा, शिक्षा, पैरामेडिकल और कौशल विकास मिशन के प्रशिक्षुओं को दिए जाएंगे। आगे लिखा है, यह निर्णय मंगलवार को मुख्यमंत्री yogiadityanath की अध्यक्षता में हुई बैठक, कैबिनेट बैठक में लिया गया। इस योजना पर करीब तीन हजार करोड़ रुपए की लागत आएगी। कैबिनेट, कैबिनेट की बैठक में कुल 25 प्रस्तावों पर स्वीकृति की मोहर लगेगी। इन फैसलों के बारे में प्रदेश के खादी ग्रामोद्योग मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने मीडिया को प्रेस वार्ता में दी। ठीक है, अब देखिए आगे क्या लिखा है, हर जिला, हर जिले में बने, हर जिले में चयन के लिए बनेगी कमेटी। उन्होंने बताया कि युवाओं को स्मार्टफोन और टैबलेट उपलब्ध करवाने के लिए हर जिले में जिलाधिकारी की अध्यक्षता में छह सदस्यों की कमेटी बनेगी, जो चिन्हित शिक्षण संस्थानों की सूची तैयार करेगी। उन्होंने बताया कि यह स्मार्टफोन या टैबलेट जेम पोर्टल के जरिए ही खरीदे जाएंगे। जेम पोर्टल की नोडल एजेंसी होगी। यह टैबलेट या स्मार्टफोन किन युवाओं को दिए जाएगी, जाएंगी, इसकी पात्रता भी तय की जाएगी। उन्होंने कहा कि अब अधिकांशतः पढ़ाई ऑनलाइन होने लगी है, कई परीक्षाएं भी ऑनलाइन हो रही हैं। ऐसे में युवाओं को अब सूचना प्रौद्योगिकी के इस माध्यम से जोड़ना जरूरी है। अब देखिए, नर्स, बढ़ई, प्लम्बर को भी मिलेंगे टैबलेट, पूरा विस्तार से देखते हैं।
सेवा मित्र पोर्टल कौशल विकास विभाग की एक महत्वपूर्ण पहल है, जिसके माध्यम से विभिन्न कुशल कारीगरों को पंजीकृत कराकर चिन्हित एजेंसियों के माध्यम से विभिन्न नागरिक सेवाएं जैसे plumber, corporate carpenter, nurse, electrician, AC mechanical mechanic आदि जन सामान्य को दी जा रही है। उन्हें भी टेबल टेबलेट, स्मार्टफोन दिए जाएंगे, जिससे वे नागरिकों को बेहतर सुविधा सेवाएं प्रदान कर करते हैं तो अपनी जीविका भी चला सके। अब आगे लिखा है, योजना के तहत प्रस्तावित लाभार्थी वर्ग में अन्य वर्ग के युवाओं को भी समय समय पर मुख्यमंत्री के अनुमोदन से सम्मानित किया जाएगा। किस लाभार्थी वर्ग को टैबलेट प्रदान किया जाना है तथा किसे स्मार्टफोन दिए जाने हैं, इसका निर्णय मुख्यमंत्री के स्तर से लिया जाएगा। टैबलेट स्मार्टफोन के वितरण के लिए लाभार्थी वर्ग की प्राथमिकता का निर्धारण चरणाबद्ध क्रम क्रय से संबंध संबंध में भी निर्णय मुख्यमंत्री स्तर से लिया जाएगा। भविष्य में आने वाली व्यवहारिक कठिनाइयों के निराकरण के लिए योजना के तहत किसी भी संशोधन के लिए मुख्यमंत्री को अधिकृत किया गया है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, क्या पात्रता होनी चाहिए, कितने नंबर आपके, मतलब अगर आप, आप, आप क्या कहते हैं स्टूडेंट हैं तो आपको कितने नंबर आपके प्रीवियस कोर्स में या फिर प्रीवियस क्लास में होना चाहिए जिससे आपको लैपटॉप या स्मार्टफोन या फिर टैबलेट मिल सके। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।